मेरे पहरे देश वाश्यों, मेरी आप से प्रार्थना है हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, अब लॉकडाउन किया जा रहा है, बाहर निकलना क्या होता है, य में 21 दिनों के लिए भूल जाए और मैं हाथ जोड़ के प्रार्फना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी हैं वहीं रहें गड़ों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जाए इस्वर मोत को यादर को बाई बच्च के चलो करोना से भाई बच्च के चलो मामारी से हाथ जोड़ कर करूनी वेजन बालक नर योर नारी से एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय बारत सरकार की देश के हर राच्च सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्राप्विक्ता है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाए अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाए देखी हुई दुर घटना एक लिखरा सुनो कहानी में भाई लिखरा सुनो कहानी में काम पे कले जा छाती धड़के नेन भरे मेरे पानी में दुनिया सारी दुखी हुई है दुनिया सारी दुखी हुई है कोरोना बीमारी से भाई कोरोना बीमारी से हात जोड कर करूनी वेदन बालक नर योर नारी से साथियों आपके घर के दरवाजे पर एक लक्ष्मन रेखा खीच दिये आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है बिना मसक के बार जाओना किसमत चकर खा रही है भाई किसमत चकर खा रही है चाईना से चली बिमारी पूरे विश्व में आ रही है अपनी सुरक्षा अपने हाथ में बचकर रहो कोरोना से भई बचकर महामारी से हाथ जोड़ कर करूनी वेदन बालक नर यूर नारी से गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करे कि अपने घर में ही रहे एक मिटर की दूरी बना लो बेतो घर के आंगन में भाई मोदी जी को केणो मानो भाई दो है बात मानन में मोदी जी को केणो मानो भाई दो है बात मानन में राजु कृष्णा सबने बतावे बचके चलो कोरोना से भई बचके चलो महमारी से साथियों मुझे विश्वास हैं हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मकाबला करेगा बल्कि इस मुझ्टिल घड़ी से विजय होकर निगलेगा आप अपना ध्यान रखिए अपनों का ध्यान रखिए और आत्मे विश्वास के साथ कानून नियमों का पानन करते हुए पूरी तया संयम बरते हुए विजय का संकल्प करें के हम सब इन बंधनों को स्विकार करें आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद रहुल गंदी की आवाज में हिंदुस्तान के देशवासियों आपका भविश्य नरेंद्र मोदी के हाथ में है और अगर आप एक सुनेरा भविश्य चाहते हो